अस्सलामु अलैकुम Pyare dosto. दोस्तों, आज हम आपको एक bakri aur Sher ke bacche ka waqia सुनाने वाले हैं। एक bakri ने sher के बच्चे को पाला, लेकिन वह बच्चा बड़ा हुआ तो उसने bakri के साथ कुछ ऐसा किया जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग इस video को आखिर तक जरूर देखें और अगर आपने इस video को लाइक नहीं किया है तो इसे जल्दी से एक लाइक भी जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। Pyare dosto, bakri की नेकी के नाम से यह वाकया मशहूर है कि एक घना जंगल था जहां एक bakri अपने दो छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों के साथ रहा करती थी। एक बार वह अपने बच्चों के लिए खाना ढूंढने जंगल में गई और bakri ने अपने बच्चों को यह हिदायत की थी कि बेटा, कि जो गाड़ है जहां हम रहते हैं, यहां से तुम बाहर नहीं निकलना। मैंने तो सुना है कि जंगल में बहुत खतरनाक sher आया हुआ है और वो छोटे छोटे बच्चों को खा लेता है। इस तरह उस bakri ने अपने बच्चों को समझा दिया जैसे एक maa समझाती है, और उन्हें अंदर रहने के लिए कहा। लेकिन वह तो बच्चे थे, खेलना कूदना चाहते थे। जब maa को देर हो गई खाना ढूंढने में तो बच्चे बाहर निकलकर खेलने लगे। वह sher तो मौके की ताक में था, भूखा था, लालची नजरों से उन बच्चों को देख रहा था। उसने झपट कर अपने बड़े बड़े नुकीले दांत निकालकर bakri के दोनों बच्चों को खा लिया। maa जब वापस लौटी तो क्या देखती है कि बच्चे तो मौजूद नहीं हैं। हां, उनकी हड्डियां पड़ी हुई थीं। bakri समझ गई और तड़प कर रह गई। क्या कहती कि फितरत के हाथों मजबूर होकर एक खूंखार जानवर ने उसके बच्चों को खा लिया है। bakri रोती रही, आसमान की तरफ देखती रही, कहती रही, ए अल्लाह, मुझसे ये मेरे बच्चे ले लिए गए, एक माह में इतना बड़ा इम्तिहान, मगर मैं सब्र करूंगी, कोई शिकवा नहीं करूंगी। लेकिन उस sher ने बहुत बुरा किया। bakri के दिल में sher के लिए नफरत पैदा हो गई। लेकिन अल्लाह पाक ने उस bakri से दोबारा इम्तिहान लेना था कि तेरी फितरत क्या है ए bakri। एक बार bakri उदास बैठी थी और सोच रही थी कि क्या करूं, मेरे बच्चे तो नहीं हैं, चलो खाने की तलाश में निकलती हूं। अचानक जंगल में तूफानी बारिश शुरू हो गई। अब वह चलती चलती जा रही थी कि अचानक उसको किसी की कराहने की आवाज आई, जैसे कोई दर्द में कराह रहा हो और कह रहा हो कि मेरी मदद कर दो। लेकिन वह आवाज साफ तौर पर उसे सुनाई नहीं दे रही थी। bakri ने चारों तरफ नजर दौड़ाई तो उसे एक sher ka baccha बड़ा हुआ नजर आया। वो बहुत छोटा सा बच्चा था, ऐसा लगता था जैसे अभी अभी पैदा हुआ हो और चलने फिरने के काबिल नहीं रहा है, बीमार लग रहा था। bakri ने उसे एक बार में देखकर नजरअंदाज कर लिया, इसलिए नजरें चुरा ली कि मैं इसको क्यों देखूं, छोटा है तो क्या हुआ, है तो sher ka baccha ही, और एक sher ने ही मेरे दोनों बच्चों को खाया था। नहीं नहीं, मैं कोई नेकी नहीं करूंगी। bakri sher के बच्चे को नजरअंदाज करके जा रही थी कि एकदम से उसके दिल में ख्याल आया कि sher ने तो तुम्हारे बच्चों को खाया था, लेकिन तुम एक बच्चे के साथ ऐसा नहीं कर सकती। अल्लाह ने तुम्हारे दिल में नेकी डाली है, मोहब्बत डाली है, और मोहब्बत तो हर किसी के लिए होनी चाहिए। ये तुम्हारा बच्चा नहीं तो क्या हुआ, किसी maa का तो बच्चा होगा। बस ये ख्याल दिल में आना था, उस bakri को sher के बच्चे पर तरस आ गया। भूखे sher के बच्चे ने हसरत से bakri की तरफ देखा।
बकरी समझ गई थी कि यह बहुत भूखा है और कोई भी इसके साथ मौजूद नहीं है। उसने sher के बच्चे को दूध पिलाया। इतनी देर में बारिश रुक गई। बकरी ने गाड़ में उसको छोड़कर वहां से जाने का इरादा किया, लेकिन फिर उसे ख्याल आया कि कहीं sher का यह बच्चा अकेले मर ना जाए, इसलिए बकरी उसके पास रुक गई। दो तीन दिन अपने घर नहीं गई, बल्कि sher के बच्चे की देखभाल करती रही। बकरी के देखभाल के बदौलत sher का वह बच्चा तंदुरुस्त हो गया। अब बकरी ने सोचा कि sher का बच्चा तंदुरुस्त हो गया है, अब मैं अपने घर चली जाती हूं। लेकिन फिर उसे बच्चे पर रहम आ गया कि उसके तो मां बाप ना जाने कहां है, यह बेचारा अकेले में घबराएगा, कहीं यह बच्चा किसी शिकारी का निशाना ही ना बन जाए। चुनांचे वो उसे अपने घर ले आई। अब यहां sher का बच्चा बकरी के साथ रहने लगा, क्योंकि वह उसकी मां बन गई थी, paalne wali maa बन गई थी। बड़े प्यार से उसने उसको पालना शुरू कर दिया। वो उससे बहुत मोहब्बत करती, सीने से लगाए रखती। अब अल्लाह ताला ने बकरी को उसके अपने बच्चे भी दे दिए, यानी बकरी के अपने बच्चे पैदा हुए। लेकिन उसने अपने बच्चों और sher के बच्चों में कोई फर्क नहीं किया, बल्कि इसी तरह प्यार करती रही। वो sher का बच्चा यही समझ रहा था कि यह बकरी मेरी मां है और मां समझकर उसके साथ रहा करता था। sher बड़ा हो गया, बकरी बूढ़ी हो चुकी थी। बकरी के दिल में अक्सर यह डर आता रहता कि मैंने अल्लाह पाक की जात पर भरोसा करते हुए एक मां बनकर इस sher को पाला तो है, लेकिन इसको बचपन में यह बात मालूम नहीं थी। जब यह जवान होगा तो उसे यह मालूम होगा कि मैं बकरी हूं और यह sher है, और sher का काम तो बकरी को खाना ही है, अपने से कमजोर जानवरों पर हमला करना है। बकरी सोचती है कि क्या यह मुझे भी खा लेगा, मेरे बच्चों को भी खा लेगा। अल्लाह पाक से दुआ करती, या अल्लाह, तेरी जात पर भरोसा करते हुए मैंने इसको पाला है, मां बनकर पाला, इसका कोई नहीं था, ए अल्लाह तू ही सबसे बड़ी हिफाजत करने वाला है, इस sher के दिल में मेरी मोहब्बत डाल देना। sher अब जवान हो चुका था, बकरी का बहुत ख्याल रखता था। बकरी से कहता था कि तुम बूढ़ी हो गई हो मां, अब मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा और जो मेरे छोटे छोटे भाई हैं मैं उनका भी ख्याल रखूंगा। अब तुम्हें जंगल में कहीं जाने की जरूरत नहीं, मैं तुम्हारे लिए खाने का इंतजाम करूंगा। बकरी उसको बहुत दुआएं देती थी। अल्लाह पाक की आप शान करीमी देखिए, मोहब्बत का अब यहां पर असर देखिए कि एक बार वही बकरी घास खा रही थी, उसके आसपास उसके बच्चे भी खेल रहे थे। अचानक वहां पर एक खूंखार sher आ गया। वह दरिंदा उस बकरी को और उसके बच्चों को खाना चाहता था, लेकिन यहां पर जो जवान sher था जिसे बकरी ने पाला था, वो सीना तानकर सामने खड़ा हो गया। उसने कहा कि तुम मेरी मां को कुछ नहीं कर सकते। वो sher कहने लगा, तुम मेरे साथी हो, मेरे जैसे हो, देखो हमारा काम इन बकरियों को और उनके बच्चों को खाना ही है, यही हमारे गिजा है। तो जिसे बकरी ने पाला था वह sher कहने लगा, तुम जो भी कह रहे हो मैं तुम्हारी इन बातों पर यकीन नहीं करता। जिस वक्त मैं छोटा था, मेरा कोई नहीं था, तो इसी बकरी ने मेरी हिफाजत की थी, ये मेरी मां बनी थी, इसने मुझे अपने बच्चों की तरह पाला है। और अब मैं जब जवान हो गया हूं, तंदुरुस्त हो गया हूं, तो क्या मैं इसको खा लूंगा या तुम्हें खाने दूंगा? ऐसा हरगिज नहीं हो सकता है। अल्लाह ने मेरे दिल में इसकी मोहब्बत डाली है और इसको तो क्या, इसके बच्चों को भी कोई हाथ नहीं लगा सकता।
यहां का कोई भी जंगली जानवर इनके घर को नहीं उजाड़ सकता। मैं इनकी हिफाजत के लिए यहां पर मामूर किया गया हूं। जो sher हमला करने आया था वह गुर्राने लगा और कहने लगा, तू पागल हो गया है, इसको खा ले और अपना पेट भर। उसने कहा, तू अपना पेट भरने आया है, इन्हें खाने आया है, लेकिन मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। उस sher ने उस पर झपट्टा मारा और अपने नुकीले पंजों को उसकी गर्दन पर लगा दिए, अपने दांतों से उसकी गर्दन दबा ली और उसे मारते हुए कहने लगा, तुझे मैं खत्म कर दूंगा, तू इस bakri का, जिसे मैं maa समझता हूं, इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और फिर उसने उस sher का खात्मा कर दिया। यहां पर bakri की आंखों में आंसू थे। मेरे मालिक, मेरे मौला, मैंने कितनी मोहब्बत से तेरी जात पर यकीन रखते हुए इस sher के बच्चे को अपना बच्चा बनाया और आज सच में ये मेरा बेटा बन गया। तो दोस्तों, इस तरह एक bakri ने sher के बच्चे को पाला और वह sher ka baccha बनकर रह गया, उसका बेटा बनकर रहा। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो दिल से इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।